हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं technicalmasti चैनल और आज की इस वीडियो में लेके आए हैं आठ से नौ हज़ार रुपये की प्राइस रेंज में मिलने वाले दो स्मार्टफोन, जिसमें पहला स्मार्टफोन हमारे पास है इन्फिनिक्स की ओर से infinix smart 4 Plus और दूसरा स्मार्टफोन Redmi 9। दोनों मोबाइल की Unboxing करेंगे एक साथ, साथ ही नजर डालेंगे बेसिक फीचर्स, लुक, डिजाइन पर। तो सबसे पहले जान लेते हैं दोनों मोबाइल का प्राइस। तो infinix smart 4 Plus आपको मिलता है सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में और Redmi 9 आपको मिलता है आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में। चलिए जल्दी से दोनों मोबाइल के बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। तो सबसे पहले इन्फिनिक्स से शुरुआत करते हैं। तो बॉक्स खोलते ही सबसे ऊपर हमें देखने को मिलता है स्मार्टफोन, फिलहाल के लिए इसे रख लेते हैं साइड में। और अंदर देखें तो यहाँ पर हमें एक चार्जर अडेप्टर मिल जाता है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का आपको इसमें चार्जर दिया गया है। और इसकी आउटपुट रेटिंग हम चेक कर लेते हैं तो ये है टेन वोल्ट का चार्जर, जिसकी आउटपुट रेटिंग आपको मिलती है फाइव वोल्ट टू एम्पियर की। और इसमें आपको नॉर्मल यूएसबी केबल दी गई है। और देखें तो इसमें आपको quick start guide, user manual दी गई है, साथ ही आपको स्क्रैच गार्ड अलग से दिया गया है। और साथ ही हमें मिल जाता है एक मोबाइल की सेफ्टी के लिए कवर। कवर की क्वालिटी ठीक ठाक आपको दी गई है, लेकिन कुछ टाइम बाद ये कवर साइड से टूटने लगते हैं। और एक सिम इजेक्टर पिन आपको इसके साथ दी गई है। वहीं नजर डालते हैं Redmi 9 पर, तो इसका बॉक्स हम कर लेते हैं ओपन। सबसे ऊपर स्मार्टफोन, फिलहाल इसे भी रख लेते हैं साइड में। अंदर एक मिनी बॉक्स दिया गया है जिसमें आपको सिम इजेक्टर पिन मिलती है और अंदर quick start guide, user manual. और इसमें हमें मिलता है एक चार्जर अडेप्टर, जिसकी आउटपुट रेटिंग है फाइव वोल्ट टू एम्पियर की, यानी कि दोनों ही स्मार्टफोन में आपको टेन what के चार्जर दिए गए हैं। और यूएसबी केबल की बात करें तो इसमें आपको माइक्रो यूएसबी केबल दी गई है, टाइप सी यूएसबी केबल आपको इसके साथ भी नहीं दी गई है। ये है दोनों स्मार्टफोन। फ्रंट साइड का लुक कुछ ऐसा हमें देखने को मिलता है दोनों स्मार्टफोन का। साइज का काफी बड़ा डिफरेंट है, infinix smart 4 Plus काफी बड़ा है साइज में। बाकी दोनों स्मार्टफोन में आपको पहले से कोई भी स्क्रैच गार्ड लगा हुआ नहीं मिलता है। जब भी मोबाइल परचेज करो तो एक टेम्पर्ड ग्लास उसी टाइम लगा लीजिए। और ये है दोनों मोबाइल के बैक साइड का लुक। दोनों ही मोबाइल में आपको प्लास्टिक बॉडी देखने को मिलती है और infinix smart 4 Plus में आपको बैक साइड में काफी ग्लोसी फिनिश देखने को मिल जाती है, साथ ही काफी अच्छी डिजाइनिंग यहाँ पर बैक साइड में की गई है। वहीं Redmi 9 में आपको नॉर्मल मैट फिनिश देखने को मिलती है, जिसमें आपको कुछ लाइनिंग देखने को मिलती है और इसमें आपको रिजिस तो नहीं दिए गए हैं, लेकिन इसमें स्क्रैचेस कम आएंगे इन्फिनिक्स के मोबाइल से, यानी कि आप इसे विदाउट कवर यूज कर सकते हैं। जबकि infinix smart 4 Plus में आपको कवर लगाना ही पड़ेगा क्योंकि इसमें स्क्रैचेस काफ़ी जल्दी आ सकते हैं। बाकी दोनों स्मार्टफोन में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है। दोनों मोबाइल के रियर कैमरा देखें तो कैमरा सेटअप कुछ ऐसा हमें देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको स्क्वायर कैमरा सेटअप दिया गया है और दोनों ही मोबाइल में आपको डुअल कैमरा देखने को मिलते हैं। और Redmi 9 का कैमरा सेटअप ऐसा बनाया गया है कि आपको लगेगा कि यहाँ पर आपको तीन कैमरा दिए गए हैं, जबकि आपको इसमें मिलते हैं थर्टीन प्लस टू मेगापिक्सल के डुअल एआई कैमरा और साथ ही आपको एलईडी फ्लैश लाइट दी गई है। infinix smart 4 Plus में आपको मिलता है थर्टीन मेगापिक्सल का मेन कैमरा और दूसरा यहाँ पर आपको डेप्थ सेंसर कैमरा दिया गया है। बाकी इसमें आपको एलईडी फ्लैश लाइट दी गई है। फ्रंट में आपको नॉच के अंदर मिलता है 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा इन्फिनिक्स में और 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है Redmi 9 में। दोनों स्मार्टफोन में राइट साइड में आपको पावर ऑन की और वॉल्यूम रॉकर्स एक साथ मिल जाते हैं। वहीं हाइट की बात करें तो infinix smart 4 Plus की हाइट है 171.82 मिलीमीटर और Redmi 9 की हाइट है 164.9 मिलीमीटर की। ऊपर की साइड नजर डालें तो Redmi 9 में आपको मिलता है 3.5 mm का ऑडियो जैक, जबकि Redmi 9 में आपको कोई भी आईआर ब्लास्टर नहीं दिया गया है। इससे पहले जो भी Redmi के नौ हज़ार रुपये के आसपास मोबाइल मिलते थे सभी में आपको आईआर ब्लास्टर मिल जाता था। वहीं मोबाइल के लेफ्ट साइड में आपको सिम ट्रे दी गई है, जिनमें आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों एक साथ यूज़ कर सकते हैं। मोबाइल के नीचे की साइड देखें तो प्राइमरी माइक आपको दोनों मोबाइल में मिल जाता है और चार्जिंग जैक दिया गया है और 3.5 mm का ऑडियो जैक आपको इन्फिनिक्स में मिलता है। बाकी मीडिया स्पीकर Redmi 9 का यहाँ पर है और infinix smart 4 Plus का स्पीकर आपको ऊपर यहीं पर मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन की पावर को ऑन कर दिया है और ब्राइटनेस दोनों की फुल कर दी है। डिस्प्ले क्वालिटी आपको काफी कमाल की दोनों स्मार्टफोन में देखने को मिल जाती है। यहाँ पर यूजर इंटरफेस देखें तो infinix smart 4 Plus में स्क्रॉल अप करने पर यहाँ पर आपको सारी ऐप देखने को मिलती है। Redmi 9 में होम स्क्रीन में राइट साइड में स्क्रॉल करने पर सारी ऐप देखने को मिलती है। दोनों मोबाइल का टच काफी स्मूथ है और काफी अच्छा वर्क कर रहा है। बाकी बात कर लेते हैं दोनों मोबाइल के डिस्प्ले साइज की, तो इन्फिनिक्स में आपको मिलती है 6.82 इंच की H D plus I P S L C D, Redmi 9 में 6.53 इंच की H D plus I P S L C D दी गई है। एस्पेक्ट रेशो 20.5:9 का मिलता है इन्फिनिक्स में, 20:9 का मिलता है Redmi 9 में। स्क्रीन रेजोल्यूशन की बात करें तो 720 इंटू 1640 पिक्सल का मिलता है आपको इन्फिनिक्स में और 720 इंटू 1600 पिक्सल का Redmi 9 में दिया गया है। बाकी दोनों मोबाइल के थिकनेस की बात करें तो infinix smart 4 Plus की थिकनेस है 8.9 mm की और 9 mm की थिकनेस के साथ Redmi 9 आता है। वहीं वेट की बात की जाए तो 194 ग्राम का है Redmi 9 और 207 ग्राम का Infinix Smart 4 Plus आपको मिलता है, क्योंकि आपको इसमें मिल जाती है 6000 mAh की पावरफुल बैटरी और 5000 mAh की बैटरी आपको Redmi 9 में दी गई है। और आप नजर डालते हैं सेटिंग में। सबसे पहले हम Infinix Smart 4 Plus की सेटिंग में चले जाते हैं और यहाँ का इंटरफेस हमें कुछ ऐसा देखने को मिलता है, जिसमें सबसे ऊपर माई फोन का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। XOS पे ये वर्क करता है, जिसका वर्जन है 6.2.0 का। बाकी थ्री जी बी रैम है, थर्टी टू जी बी का इंटरनल स्टोरेज, एक्सपेंडेबल मेमोरी को आप टू फिफ्टी सिक्स जी बी तक इसमें बढ़ा सकते हैं। 8 megapixel front camera, 13 megapixel rear camera, 1.8 gigahertz का ऑक्टा कोर प्रोसेसर आपको इसमें दिया गया है। चिपसेट की बात करें तो मीडियाटेक हीलियो A25 का आपको इसमें चिपसेट मिलता है और इसमें आपको एंड्रॉइड वर्जन 10 दिया गया है। और नजर डालें Redmi 9 की सेटिंग में तो यहाँ पर भी हम सेटिंग में चले जाते हैं। यहाँ का इंटरफेस कुछ ऐसा हमें देखने को मिलता है। सबसे ऊपर अबाउट फोन सेक्शन दिया गया है, इसमें हमें MIUI version मिलता है 12.0.1 का, एंड्रॉइड वर्जन इसमें भी 10 दिया गया है। एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच लेवल 1 जुलाई 2020 का हमें इसमें दिया गया है। ऑल स्पेसिफिकेशन में नजर डालें तो फोर जी बी आपको इसमें रैम मिलती है, सिक्सटी फोर जी बी का इंटरनल स्टोरेज, जिसमें से लगभग फिफ्टी टू जी बी अभी अवेलेबल है यूज़ करने के लिए। इसमें आप एक्सपेंडेबल मेमोरी को 512 जीबी तक बढ़ा सकते हैं। इसमें प्रोसेसर आपको मिलता है 2.30 गीगाहर्ट्ज़ का octa core chipset, MediaTek Helio G35 का आपको इसमें दिया गया है। दोनों मोबाइल के रियर कैमरा को ऑन कर दिया है तो कैमरा क्वालिटी भी काफी अच्छी आपको दोनों स्मार्टफोन से देखने को मिल जाती है। Infinix smart 4 Plus से आप 4x तक जूम कर सकते हैं। Redmi 9 से जूम करें तो इससे आप पूरा 10x तक जूम कर सकते हैं, तो जूमिंग आपको ज़्यादा मिल जाती है Redmi 9 में। तो फ्रेंड्स ये थे दोनों स्मार्टफोन। आठ हज़ार रुपये की कीमत में आपको मिलता है Infinix Smart 4 Plus और हज़ार रुपये ऊपर खर्च करने पे आपको मिल जाता है Redmi 9 जो कि फोर जी बी वेरिएंट है, जिसमें आपको four G B RAM, sixty four G B का इंटरनल स्टोरेज मिल जाता है। तो कमेंट बॉक्स में बताइए आपको दोनों स्मार्टफोन में से कौन सा मोबाइल पसंद आया, कौन सा आप परचेज करना चाहोगे, और अगर आपने परचेज कर लिया है तो मोबाइल के बारे में कोई भी अच्छा या बुराइयां आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, जिससे हमारे अन्य व्यूअर्स को भी कुछ ना कुछ मदद मिले। मिलते हैं अगली वीडियो में अगली अनबॉक्सिंग के साथ, तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।